नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel prega hub में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके सपने में आपको ये तीन चार फल अगर दिखाई देते हैं तो आप तुरंत अनुमान लगा सकती हैं कि आप एक बेबी बॉय को जन्म देने वाली हैं। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाली है और इम्पोर्टेंट होने वाली है। वीडियो को ज़रा सा भी स्किप ना करें और पूरा ज़रूर देखें। अगर आप हमारे YouTube channel पर नहीं आए हैं और आपने अभी तक मेरा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें, जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके आपकी स्क्रीन पर सबसे पहले। और दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। दोस्तों, आपके एक लाइक से हम वीडियो आगे बनाने के लिए प्रमोट होते हैं। आपको पहले ही बता दूं कि हमारे चैनल का उद्देश्य किसी भी लिंग को बढ़ावा देना बिल्कुल नहीं है। लड़का हो या लड़की, दोनों ही अपने माता-पिता के लिए समान होती हैं और दोनों ही हमारे चैनल के लिए समान हैं। हम वीडियो दोनों पर ही बनाते हैं और ये वीडियो सिर्फ जो आपकी प्रेग्नेंट होने के बाद एक इच्छा होती है यह जानने की कि आपके घर में कौन पल रहा है, उसी जिज्ञासा को शांत करने के लिए यह वीडियो बनाई जाती हैं। आप इनका गलत मतलब बिल्कुल भी ना निकालें। हमारा कोई भी ऐसा मतलब नहीं है लड़का और लड़की में भेदभाव करने का। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं आपको सपने में अगर ये तीन चीज़ें दिखाई देती हैं तो आप एक बेटे को जन्म देने वाली हैं। दोस्तों, जो पहली चीज़ होती है वो होती है गणेश जी या फिर एलिफेंट। अगर आपको आपकी प्रेगनेंसी के दौरान गणेश जी या एलिफेंट दिखाई देता है आपके सपने में तो आप अनुमान लगा सकती हैं कि आप एक बेटे को जन्म देने वाली हैं। ऐसा कहा जाता है कि अगर आपको सपने में एलिफेंट दिखाई देता है तो आपको एक बुद्धिमान पुत्र की प्राप्ति होती है। आपका जो बच्चा होता है, लड़का होता है, वो बहुत ही सर्वबुद्धिमान पैदा होता है। और दोस्तों, जो दूसरा सपना होता है वो होता है शिवजी पर दूध चढ़ाते हुए।
अगर आप आपकी प्रेगनेंसी के दौरान जो शिवलिंग होती है महादेव की, उस पर आप अगर दूध को चढ़ाते हुए अपने आप को देखते हैं नींद में या फिर सपने में, तो आप अनुमान लगा लें कि आप एक बेटे को जन्म देने वाली हैं। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि अगर आप अपने आप को शिवजी पर जल या फिर दूध चढ़ाते हुए देखती हैं तो आपको एक गुणवान पुत्र की प्राप्ति होती है। और दोस्तों, जो तीसरा होता है वो होता है अगर आपको आपकी प्रेगनेंसी के दौरान सपने में बिल्कुल अंधेरा दिखाई देता है और अंधेरे में आपको एक जलता हुआ दीपक दिखाई देता है, तो यह भी एक गर्भ में लड़का होने का सिम्टम माना जाता है। यानी कि ऐसा बोलते हैं आपकी प्रेगनेंसी में आपको जलता हुआ दीपक दिखाई देता है नींद में, तो यह एक लड़का होने का संकेत माना जाता है। तो दोस्तों, ये थी वो तीन चीज़ें। अगर आपको प्रेगनेंसी में सपने में ये तीन चीज़ें दिखाई देती हैं तो आप एक बेटे को जन्म देने वाली हैं। दोस्तों, उम्मीद करूंगा वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं ऐसी ही इंपॉर्टेंट जानकारी के साथ अगली वीडियो में। जब तक के लिए thanks for watching.